Rahul Gandhi की आंधी में कहीं BJP उड़ ना जाए। जिस तरह से Rahul Gandhi आम जनता के बीच अपनी पकड़ मजबूत कर रहे हैं, उसे देखकर एक तरफ तो राजनीति के गलियारों में इस तरह की चर्चा ने जोर पकड़ लिया है, तो वहीं दूसरी तरफ Rahul Gandhi की इस रफ्तार को देखकर BJP सोच में पड़ी हुई है कि इस पर ब्रेक कैसे लगाया जाए, क्योंकि राहुल अब BJP से एक या दो कदम नहीं बल्कि बहुत आगे निकल चुके हैं और बहुत आगे चल रहे हैं। और उसी कड़ी में अब Rahul Gandhi दिल्ली कैंट पहुंच गए, जहां उन्होंने रेलवे ट्रैक के रखरखाव करने वाले ट्रैकमैन से मुलाकात की। तो कैसे राहुल की इस नई मुलाकात ने BJP को फिर किया है परेशान, इसी पर हम अपनी special report में करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं हूं अंशिता। Rahul Gandhi डीटीसी बस के ड्राइवरों से मिलने अचानक पहुंच गए थे। वहां क्या-क्या बात हुई थी, इसकी चर्चा चल ही रही थी कि इसी बीच अचानक से Rahul Gandhi का एक और वीडियो सामने आ जाता है और इस वीडियो में देखा जा सकता है कि Rahul Gandhi दिल्ली कैंट पहुंच गए हैं, जहां उन्होंने ट्रैकमैनों से मुलाकात की, जिसका एक छोटा सा वीडियो अभी सामने आया है। पहले वीडियो देख लीजिए। अब Rahul Gandhi का ये वीडियो जैसे ही सामने आया, सोशल मीडिया पर छा गया और इस वीडियो ने BJP खेमे में हलचल मचा दी। अब जानकार दावा कर रहे हैं कि Congress लगातार रेल मंत्री Ashwini Vaishnav पर हमलावर है। ऐसे में Rahul Gandhi का पहले Loco pilot से मुलाकात करना और फिर अब ट्रैकमैन से मिलने पहुंच जाना बताता है कि Congress जबरदस्त तरीके से BJP को घेरने की तैयारी में लगी हुई है। अब ट्रैकमैनों से हुई Rahul Gandhi की इस मुलाकात में उन्होंने उनसे लंबी बातचीत भी की। दरअसल जिस तरह से पिछले दो महीने से लगातार खबरें आ रही हैं और रेलवे के हादसे जो है बढ़ गए हैं, कई खबरें आई जब ट्रेन डीरेल हो गई, तो इस तरह से जो है Congress लगातार हमलावर है और उसके बाद से ही रेल मंत्री पर और रेल मंत्रालय पर सवाल उठ रहे हैं। ऐसे में राहुल ने काम करने वाले स्टाफ की कमी को लेकर भी सवाल किया, क्योंकि रेलवे में स्टाफ की कमी के चलते कर्मचारियों पर काम का जबरदस्त प्रेशर है, उन्हें तय समय से ज्यादा काम करना पड़ रहा है। और इस तरह की शिकायतें जब Loco pilot से मिलने Rahul Gandhi अचानक से पहुंच गए थे, तब भी उन्हें सुनने को मिली थी। ऐसे में राहुल ने ट्रैकमैन से ये भी सवाल किए कि उन्हें किन-किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है और इस सब पर चर्चा की। और अब जहां आम जनता राहुल के इस अवतार की मुरीद हो रही है, वहीं BJP चिंता में नजर आ रही है, क्योंकि Rahul Gandhi ने एक ही दिन में BJP को एक साथ दो-दो झटके दे दिए हैं। क्योंकि Rahul Gandhi जिस मुद्दे को उठाते हैं या फिर जिन लोगों की परेशानियों के बारे में जानकारी लेते हैं, तो सिर्फ उस जानकारी को सुनकर अपने पास रख ही नहीं लेते हैं, बल्कि उसे दूर करने की कोशिश भी करते हैं। और इसका सबसे बड़ा सबूत सामने आ गया है।
दरअसल Rahul Gandhi ने सुल्तानपुर के एक मोची Ramchet के लिए बड़ा तोहफा भेजा है। आपको याद होगा जब Rahul Gandhi सुल्तानपुर पहुँचे थे तब उस दौरान वो अचानक से ही उनका काफिला एक मोची की दुकान, जिनका नाम Ramchet है, उनकी तरफ मुड़ गया था। और अब सुल्तानपुर के उन्हीं Ramchet के लिए Rahul Gandhi ने बड़ा तोहफा भेजा है। Ramchet और उनका बेटा अपनी दुकान पर पहुँचे। दोपहर करीब दो बजे एक चार पहिया वाहन उनके पास रुका। गाड़ी से तीन लोग उतरे और उनको बताया कि वो Rahul Gandhi की टीम के सदस्य हैं। उन्होंने Ramchet को बताया, इसके बाद उन्होंने Ramchet को बताया कि Rahul Gandhi ने उनके लिए विशेष सामान भेजा है, यानी कि तोहफा भेजा है। तो गाड़ी से उतरे सामान को देखकर Ramchet के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। कुल चार कार्टून थे जिसमें सामग्री आई थी, जिसमें पफ चमड़ा नंबर वन, सिलाई का सामान, सोल और पैतावा शामिल थे। इसके बाद Ramchet ने इन चार कार्टून्स को देखकर बताया कि इस सामान की कुल कीमत पचास हजार रुपए से ज्यादा है। इससे वो लेडीज और जेंट्स दोनों के जूते और चप्पल तैयार कर सकते हैं। आपको याद होगा Ramchet की किस्मत 26 जुलाई को बदली जब Rahul Gandhi का काफिला उनकी दुकान पर रुक गया था। एमपी एमएलए कोर्ट पर पेशी से लौटते हुए ही Rahul Gandhi न केवल Ramchet से मुलाकात की थी, बल्कि दुकान पर बैठकर चप्पल की सिलाई और जूता चिपकाने का काम भी उन्होंने किया था। Rahul Gandhi ने Ramchet की आर्थिक स्थिति को जानकर उन्हें एक सिलाई मशीन भेजी थी और इसके बाद Ramchet ने राहुल को दो जूते अपने हाथों से तैयार करके गिफ्ट किए थे और इसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर छा गया था। Rahul Gandhi ने भी जो है उन जूतों का जिक्र किया था और इसके अलावा Ramchet ने भी बताया था कि कैसे Rahul Gandhi से मिलने के बाद उनकी जिंदगी में बदलाव आया है और कैसे उनका काम भी तेजी से चल पड़ा है। तो इस सब की चर्चा हो ही रही थी, Rahul Gandhi की चर्चा हो रही थी, इस मुलाकात की चर्चा हो रही थी और अब Rahul Gandhi ने एक बार फिर से Ramchet को मदद पहुंचाई है और Ramchet के लिए उन्होंने सामान भिजवाया तो Rahul Gandhi सुर्खियों में छा गए। अब एक ही दिन में लगातार दो झटके, और ये सिर्फ दो ही झटके नहीं है बल्कि Rahul Gandhi एक के बाद एक कई ऐसे एक्शंस कर रहे हैं, कई ऐसे कदम उठा रहे हैं जिससे BJP परेशान नजर आ रही है। BJP समझ नहीं पा रही है कि जिस Rahul Gandhi को पप्पू प्रोजेक्ट करने में उसने इतने करोड़ों रुपए बहा दिए, वो Rahul Gandhi अब सिर्फ जनता के ही नहीं लोकप्रिय हैं बल्कि एनडीए के नेताओं की भी पसंद बनते जा रहे हैं। एनडीए के नेता भी उनकी तारीफ कर रहे हैं। यहां तक कि पिछले दिनों बातों ही बातों में स्मृति ईरानी ने भी Rahul Gandhi की तारीफ कर दी थी। हालांकि इसे जानकार ये भी बताकर चल रहे हैं कि उन्होंने कहीं ना कहीं BJP को चेतावनी दी है कि अभी से अगर इस चीज को नहीं समझा गया तो BJP के लिए Rahul Gandhi आगे आने वाले समय में और भी मुश्किल बनते जाएंगे। मतलब फिर Rahul Gandhi को पीछे करना BJP के लिए मुश्किल होता चला जाएगा। इस तरह की चेतावनी स्मृति ईरानी ने दी। इसके अलावा स्मृति ईरानी ने साफ-साफ कहा था कि अब Rahul Gandhi की राजनीति बदल गई है। सिर्फ यही नहीं, एनडीए में शामिल चिराग पासवान भी Rahul Gandhi के बारे में बात कर रहे हैं। वो Rahul Gandhi को एक दूरदर्शी नेता बता रहे हैं।
अब इन सबको देखते हुए BJP समझ नहीं पा रही है कि Rahul Gandhi की छवि को खराब कैसे करें। वहीं इससे पहले Rahul Gandhi ने डीटीसी बस में सफर करके भी सभी को हैरान कर दिया था। क्या कुछ बात हुई थी राहुल की, उसका वीडियो भी अभी सामने आ गया है, पहले देख लेते हैं।
अपने बारे में बताओ, बच्चे कैसे हैं, क्या हो रहा है, फैमिली कैसी है, काम कैसा होता है?
मेरी ड्यूटी बारह पचास से स्टार्ट होती है। मैं यमुना पार से आता हूँ, पर हालांकि डिपो तो बहुत दूर पड़ता है।
कैसे आते हो?
मैं बस से ही ट्रेवल करता हूँ सर। जो हमारा कॉन्टेक्ट है ना सर, उसमें दिक्कत, कॉन्टेक्ट लेबर है एक तरीके से।
अच्छा।
हाँ जी, परमानेंट हाँ जी, वन ईयर का कॉन्टेक्ट होता है हमारा।
मतलब बॉन्डेड लेबर हो, कभी भी निकाल दिया जाता है। हर हर साल चेक होता और आपका कॉन्ट्रैक्ट डीटीसी के साथ होता है या किसी बिचौले के साथ?
हाँ जी, हर हर साल रिन्यू होता है सर। नहीं नहीं, डीटीसी से डायरेक्ट। बट ये हम तो एक अ, अपना फ्यूचर सिक्योर करने के लिए परमानेंट जॉब चाहते हैं। ये आपका सरोजनी नगर मार्केट होते हुए और ये सफदरजंग हॉस्पिटल होते हुए जाए।
क्या करते हो?
अभी हिस्ट्री ऑनर्स ग्रेजुएशन हो रही है दिल्ली में।
अच्छा लगा।
आपका सब प्रोग्राम अभी क्या है मतलब आगे?
बस कंडक्टर से, बस ड्राइवर से बात कर रहा था मैं, देख रहा था इनकी मतलब मुश्किलें क्या है, प्रॉब्लम क्या है, थोड़ा समझना चाह रहा था, क्योंकि मैं पहले जो ट्रेन ड्राइवर्स थे उनसे मिला था, तो फिर बस ड्राइवर ने मुझे कहा कि बस ड्राइवर से भी आपको मिलना चाहिए, उनकी भी समस्या है।
मतलब प्रॉब्लम क्या क्या दिक्कत
तो यहाँ पे इनकी पेमेंट की समस्या है, होम गार्ड की समस्या है, तो ये मैं थोड़ा समझने की कोशिश तो ये हम करते बस वही कि लोगों को पता लगे कि आप बस में बैठ रहे हो, मगर ड्राइवर को क्या करना पड़ता है, कितना पैसा मिलता है, कितनी मुश्किलें हैं, कंडक्टर को क्या भुगतना पड़ता है, बस ये आइडिया।
हाँ वो एक मास रीच तक पहुंचे की बात है। या फिर सिटीजन जो आ रहे हैं उनको क्या क्या है।
थैंक यू ब्रदर, धन्यवाद भैया, अच्छा लगा आपसे।
ठीक ओके।
तो इस वीडियो की चर्चा जोरों पर थी ही। Rahul Gandhi किस तरह से जनता के बीच दिन पर दिन लोकप्रिय होते जा रहे हैं, ये बात हर तरफ हो ही रही थी कि इसी बीच एक ही दिन में राहुल ने दो ऐसे कारनामे कर दिए जिसने BJP को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि आखिर राहुल की रफ्तार को रोका कैसे जाए, क्योंकि अब Rahul Gandhi की इस रफ्तार की चर्चा आरएसएस की बैठकों में भी होने लगी है। आरएसएस ने भी BJP को आगाह कर दिया है कि Rahul Gandhi की रफ्तार तेजी से बढ़ रही है और उनकी बढ़ती हुई लोकप्रियता पीएम मोदी की लोकप्रियता पर भारी पड़ रही है और उसका जो है नतीजा लोकसभा चुनाव में देखने को मिल ही चुका है। और इससे BJP के अंदर, आरएसएस के अंदर, एनडीए के अंदर Rahul Gandhi की चर्चा तेजी से है और Rahul Gandhi ने एनडीए हो चाहे BJP हो चाहे आरएसएस हो, सब में अपना खौफ बना दिया है। तो इस वीडियो को लेकर आपका क्या कहना है मुझे कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए DB Live. नमस्कार।